नुपूर शर्मा और नवीन जिंदल के मामले में सऊदी Arab के विरोध को तो सबने देखा, लेकिन क्या किसी ने यह देखा कि आर्टिकल 370 के मामले में और जम्मू कश्मीर के मामले में इसी सऊदी Arab ने भारत का किस प्रकार से साथ दिया और पाकिस्तान को दरकिनार कर दिया। नुपूर शर्मा और नवीन जिंदल के बयान पर खाड़ी देशों के दबाव को तो सब दिखा रहे हैं, लेकिन क्या किसी ने यह बताया कि इस्लामिक देश संयुक्त Arab अमीरात ने हिंदू मंदिर के लिए भारत सरकार के निवेदन को न केवल स्वीकार किया बल्कि उसके लिए जमीन दान दी और मंदिर बनाने में भी सहयोग कर रहा है। गल्फ कंट्रीज के दबाव को दिखाकर कुछ लोगों ने भारत सरकार को बदनाम करने का तो बहुत प्रयास किया, लेकिन क्या किसी ने यह बताया कि 50 सालों में पहली बार इसी इस्लामिक देशों के गुट ने भारत के लिए पाकिस्तान को बेदखल कर दिया और ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज, जो एक इस्लामिक देशों का समूह है, उसमें भारत को चीफ गेस्ट बना बनाकर आमंत्रित किया, सम्मान से नवाजा। सबने ये दिखाया कि कतर ने नुपुर और नवीन के बयान को लेकर भारत सरकार के दूतावास को समन किया, लेकिन क्या किसी ने ये दिखाया कि ये वही कतर देश है जिसने पीएम मोदी के आह्वान के बाद योग को लेकर अपना सबसे अधिक उत्साह दिखाया, जो हर जरूरत के वक्त भारत के प्रति अपना समर्थन व्यक्त करता है। सबने ये दिखाया कि ईरान ने किस प्रकार भारत के राजदूत को बुलाकर अपना गुस्सा जाहिर किया, लेकिन क्या किसी ने ये दिखाया कि ये वही ईरान देश है जिसने वैश्विक मोर्चाबंदी के बाद भी चाबहार बंदरगाह को लेकर भारत के साथ खड़ा रहा। ठीक उसी प्रकार बहरीन के गुस्से को लेकर कुछ लोग प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ बदनाम करने की साजिश रच रहे हैं, लेकिन किसी ने भी ये बताने की कोशिश की कि ये वही बहरीन देश है जिसने भारत का सम्मान करते हुए भारत के प्रधानमंत्री मोदी को अपने सर्वोच्च सम्मान the King Hamad Order of the Renaissance से नवाजा है। और साथियों, बहरीन ही क्यों, कई सारे ऐसे देश हैं और वो भी मुस्लिम देश जिन्होंने भारत का सम्मान किया, भारत के नाते प्रधानमंत्री मोदी का सम्मान किया। और ये किसी से छिपा है क्या? आप देखिए, यूएई का सर्वोच्च सम्मान हो, फिलिस्तीन का सर्वोच्च सम्मान हो, अफगानिस्तान का हाईएस्ट अवार्ड हो या सऊदी Arab का और या फिर मालदीव का। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्नवाल। अभी जो कुछ भी मैंने आपको दिखाया, ये देखकर ये मत समझिएगा कि प्रधानमंत्री मोदी खाड़ी देशों के आगे झुक गए हैं या फिर उन्होंने अपने ही पूर्व प्रवक्ताओं नुपूर शर्मा या नवीन जिंदल को मझधार में छोड़ दिया है। ऐसा बिल्कुल आप समझने की भूल मत कीजिएगा, बल्कि यह सत्य है कि प्रधानमंत्री मोदी के लिए राष्ट्रहित सर्वोपरि है। एक सौ 130 करोड़ देशवासियों का हित उनके लिए सबसे ऊपर है और इसे ही वो अपना सबसे बड़ा राष्ट्र धर्म मानते हैं। जो लोग प्रधानमंत्री मोदी को नहीं समझ पा रहे हैं, उन्हें उनका एक पुराना बयान सुनना चाहिए। ये बयान उन्होंने प्रधानमंत्री बनने से पहले भी दिया था और प्रधानमंत्री बनने के बाद भी संसद के भीतर उन्होंने ये बयान दिया है। मैं आपको एक बार वो उनका पुराना बयान सुनाता हूं, आप सुनिए।
मेरी सरकार का एक ही धर्म है, इंडिया फर्स्ट। मेरी सरकार का एक ही धर्म ग्रंथ है, भारत का संविधान। मेरी सरकार की एक ही भक्ति है, भारत भक्ति। मेरी सरकार की एक ही पूजा है, सवा सौ करोड़ देशवासियों का कल्याण।
अब ये नुपूर शर्मा और नवीन जिंदल के मामले में सरकार ने या भाजपा ने जो भी काम किया उसके बारे में आगे मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, लेकिन पहले ये समझिए कि इस पूरे एपिसोड में किस किस प्रकार के लोग नंगे हो गए। अब ये जनाब जो है ना, ये हैं Farhan Akhtar, जाने माने फिल्मकार हैं, सब जानते हैं। अब इनका एक आपको अनोखी चीज़ दिखाता हूं। जब चार्ली हेब्दो की घटना हुई, याद है ना, उस घटना में भी आ, मतलब किस प्रकार से आतंकवादियों ने खून बहाया था, तो उन्होंने इस मुद्दे को अभिव्यक्ति की आज़ादी का मुद्दा बताया था और उसमें भी एक कार्टून बनाया गया था और इसी प्रकार की कुछ बातें थी। तब उनको अभिव्यक्ति की आज़ादी की बात याद आ रही थी। लेकिन जब भाजपा ने अपने ही प्रवक्ताओं पर कार्रवाई कर दी अपमानजनक बातें कहने पर, जो कि सब जानते हैं, तो इन्हें ये फोर्स्ड एपोलॉजी लग रहा है और इनकी अभिव्यक्ति की आज़ादी जो ये Farhan Akhtar बोलते थे ना, वो गायब हो गई। अब इन्हें अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं चाहिए। आप समझिए, ये जो दोहरापन है ना, ये भी तो उजागर हो गया। नुपूर शर्मा और नवीन जिंदल को लेकर आज बात करना इसलिए भी ज़रूरी है कि जब से ये कार्रवाई की बात हुई है और ये पूरा का पूरा एपिसोड सामने आया है, तब से लगातार सोशल मीडिया पर लोगों की बातचीत का एक मुद्दा यही है। मैंने आ, कल भी देखा और अभी भी देखा, नुपूर शर्मा हो, शेम ऑन BJP, जो कई सारी चीज़ें ट्रेंड कर रही हैं, Arab, नुपुर नवीन को वापस लो, ये भी मुद्दा उठाया जा रहा है, Gulf, Middle East, आज भी कई चीज़ें ट्रेंड कर रही हैं। अगर आप ट्विटर को देखेंगे, Nupur Sharma, shame on BJP, BJP को भी लोग कोस रहे हैं, Arab, Hindutva, Kuwait, Fringe, बहुत सारी चीज़ें जो ट्रेंड कर रही हैं वो मैं आपको दिखा रहा हूं। लेकिन इन गुस्सों के बीच एक भारतीय होने के नाते, एक नागरिक होने के नाते कुछ चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है। भारतीय जनता पार्टी ने अपने दोनों प्रवक्ताओं को बाहर तो कर दिया, लेकिन ये सब करते हुए जो प्रेस रिलीज जारी की, जो स्टेटमेंट जारी किया, उस, उसको थोड़ा सा एक हिस्सा मैं आपको पढ़कर सुनाता हूं। भारत की हजारों वर्षों, वर्षों की यात्रा में कई धर्मों का जन्म और विकास हुआ है और BJP किसी भी धर्म के पूजनियों का अपमान स्वीकार नहीं करती है। भारत की हजारों वर्षों की यात्रा में हर धर्म पल्लवित और पुष्पित हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी को ऐसा कोई भी विचार स्वीकृत नहीं है जो किसी भी धर्म संप्रदाय की भावनाओं को ठेस पहुंचाए। भाजपा ना ऐसे किसी विचार को मानती है, ना ही प्रोत्साहन देती है। देश के संविधान की भी भारत के हरेक नागरिक से सभी धर्मों का सम्मान करने की अपेक्षा है। आज़ादी के 75वें वर्षकाल में, इस अमृत काल में एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना निरंतर मजबूत करते हुए हमें देश की एकता, अखंडता और देश के विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता देनी है। अब इन परिस्थितियों में कुछ बातों को समझना बहुत जरूरी है ताकि आपको सारी चीजें क्लियर हो सके। पहला ये कि नुपूर शर्मा और नवीन जिंदल किसी विपक्षी पार्टी के नेता नहीं है, आप याद रखिए। एक ऐसी पार्टी के नेता हैं जो पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी मानी जाती है, जो पार्टी भारत में सत्ता में है, इसलिए उनके बयान मायने रखते हैं, उनकी भी एक जिम्मेदारी है। और भाजपा ने ये साफ कर दिया है, उन्होंने भाजपा ने किसी धर्म विशेष का उल्लेख नहीं किया, लेकिन ये जरूर कहा कि किसी भी धर्म के खिलाफ जो भी अपमानजनक बातें कही जाएंगी उसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब इन परिस्थितियों में आप समझिए कि अगला नंबर किस प्रकार के लोगों का है। इस समय सनातन धर्म के प्रति कुछ लोग उल्टी सीधी बातें कह रहे हैं, बयानबाजी कर रहे हैं। मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें दिखा सकता हूं, सुनाना संभव नहीं है क्योंकि ये आ, सही भी नहीं होगा जो उल्टी सीधी मार काट की बातें हो रही हैं। अब जैसे बूंदी के मौलाना मुफ्ती नदीम की बातें आपने सुनी होंगी। मौलाना तौकीर रजा का विवादास्पद बयान भी सबके सामने आया, आप देख लीजिए। फिर कानपुर में हुई हिंसा भी सबने देखी, कितनी बड़ी हिंसा थी। और शुक्रवार को नमाज के बाद जिस प्रकार से लोगों का एक हुजूम इकट्ठा हुआ, पत्थरबाजी हुई और दो समुदाय के लोग आपस में भिड़े, वो तो और भी खतरनाक है। लेकिन कानपुर हिंसा के बाद सरकार ने जिस प्रकार की कार्रवाई की, उसने भी हिंसा करने वालों को हिला कर रख दिया। ये तो आपने विजुअल भी देखे होंगे और वो विजुअल मुझे दिखाने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको दिखाना नहीं चाहता क्योंकि फिर यूट्यूब में एक अपनी सीमाएं हैं। अब इन परिस्थितियों के मद्देनज़र आपको कृषि कानून की याद दिलाता हूं। प्रधानमंत्री मोदी ने जब कृषि कानून को लेकर माफी मांगते हुए देश से माफी मांगते हुए इस कानून को वापस ले लिया था, तब कुछ लोगों में बहुत गुस्सा था और वो गुस्सा उसी प्रकार का था जिस प्रकार इस समय देश में एक बड़े वर्ग में बहुत भारी गुस्सा है। लेकिन याद रखिए कि पीएम मोदी ने ऐसा क्यों किया, उनके लिए आ, मतलब राष्ट्रहित किस प्रकार सर्वोपरि है, ये बयान तो मैं आपको सुना चुका हूं, लेकिन सच्चाई भी यही है। वो राष्ट्रहित के आ, में मतलब जैसे कहते हैं ना कि अपने स्वाभिमान को भी समर्पित करते हैं। वो अप, मतलब माफी मांगने से भी नहीं चुकते, वो खुद को भी आड़े नहीं आने देते। ये मैंने कृषि कानून में आपको दिखाया है और प्रधानमंत्री मोदी जानते थे कि अगर इस कानून को वापस नहीं लिया गया तो कुछ लोग ऐसे हैं जो दंगा फसाद भड़काना चाहते हैं, कुछ पार्टियां ऐसी हैं जो अराजकता का माहौल लाना चाहती है और देश में मतलब दंगा फसाद ना हो सके, अराजकता ना फैल सके, इसलिए उन्होंने माफी मांगकर देश को बचाने का काम किया। लेकिन आपको यह भी पता होगा कि जब उन्होंने ये फैसला किया तो उसका क्या असर हुआ, आप ये समझने की कोशिश किए। जब चुनाव हुआ तो यही जो तथाकथित किसान नेता है ना, उनकी भारी फजीहत हुई और चुनाव में वो बुरी तरह से फ्लॉप साबित हुए और पीएम मोदी के नेतृत्व में देश में हर और भारतीय जनता पार्टी को प्रचंड जीत हासिल हुई। और यही नहीं, चुनाव के बाद की परिस्थितियों को देखिए, इन्हीं किसान नेताओं को, तथाकथित किसान नेताओं को जन जन के विरोध का भी सामना करना पड़ा। आप देखिए कि भा, भा, भारतीय किसान यूनियन में बगावत हो गई, इसके अलावा किसान नेताओं को बाकी जगहों पर भी विरोध का सामना करना पड़ रहा है। अब यही हाल इस समय भी देखने को मिल रहा है। राष्ट्रहित को ही प्रधानमंत्री मोदी ने सर्वोपरि रखा है। मोहम्मद साहब को लेकर जो बातें कही गई उससे खाड़ी देशों के जो लोग हैं ना, उनकी भावनाओं को ठेस पहुंच रही थी और इसका असर भी वहां देखने को मिल रहा था। न केवल भारतीयों का बल्कि भारतीय प्रोडक्ट का भी विरोध हो रहा था। आप पूरे संदर्भ को जब समझेंगे तब पता चलेगा कि ये सब कुछ करने के लिए भी कितना बड़ा दिल चाहिए। मतलब अभी मैं एक थोड़ा विषयांतर हो रहा हूं कि हार्दिक पटेल को जब भाजपा ने ले लिया तो लोग कितना विरोध कर रहे हैं कि अरे इसने क्या क्या गालियां दी मोदी को और इसको ही आपने ले लिया। अब सोचिए कि जब दूसरे लोगों के दिल में इतनी प्रतिक्रिया हो सकती है तो जिस व्यक्ति को गाली दिया गया होगा, खुद प्रधानमंत्री को, उसके दिल को कितनी चोट पहुंची होगी। लेकिन उनके लिए राष्ट्रहित, समाज हित बहुत इंपॉर्टेंट होता है और आप कुछ कर सके इसके लिए चुनाव जीतना भी तो जरूरी है।
तो यही तो प्रधानमंत्री मोदी की सबसे बड़ी ताकत है। खैर, मैं बात कर रहा था खाड़ी देशों की। अब खाड़ी देशों में भारतीयों का विरोध, भारतीय प्रोडक्ट का विरोध, और माने छिहत्तर लाख लोग वहां रह रहे हैं, आप उनको भी तो समझिए। और आप जानते हैं कि मतलब देखिए ये रिपोर्ट, संयुक्त Arab अमीरात में तीन लाख इकतालीस हज़ार, सऊदी Arab में पच्चीस लाख से अधिक लोग, Kuwait में दस लाख, ओमान में सात लाख से अधिक, कतर में साढ़े सात लाख। मतलब इन देशों में जितने भारतीय रह रहे हैं, इन भारतीयों की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी तो भारत सरकार की ही है। साथियों, कभी-कभी परिस्थितियां ऐसी होती हैं जब नेतृत्व को देश की खातिर जंग जीतने के लिए एक कदम पीछे खींचना पड़ता है। और ये परिस्थितियां जो होती है ना, वो सामान्य नागरिकों के लिए हताशा पैदा करने वाली होती है। मतलब ऐसा भी लगता है कि नागरिक निराश हो गए हैं, लेकिन दरअसल ये एक रणनीति का हिस्सा होती है। और प्रधानमंत्री मोदी की शख्सियत तो वो है कि अगर एक कुत्ते का बच्चा भी कार के नीचे आ जाए तो उन्हें बहुत दुख होता है। और ऐसे व्यक्ति के लिए क्या ऐसा व्यक्ति नुपूर शर्मा हो या नवीन जिंदल, ऐसे व्यक्तियों को वो छोड़ सकते हैं क्या? उनको दुख नहीं होगा? लेकिन परिस्थितियां और रणनीति दोनों अलग चीज होती है। और ये भी याद रखिएगा कि आज जैसे रूस और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है ना, तो ये पूरी दुनिया के लिए एक सबक है। आप चाहे कितने भी ताकतवर हो, आप चाहे कितना भी छोटा देश हो, आप जो भी जंग लड़ते हैं वो अपने सामर्थ्य के बल पर ही लड़ते हैं, बाकी पूरी दुनिया तो तमाशा देखती है। और यही वजह है कि राष्ट्रहित से जुड़ी नीतियां जो कभी आपको अच्छी नहीं लगती हैं, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी इन्हीं परिस्थितियों में देश को आगे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं और वो इसमें सफल भी हो रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे गुजारिश है कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।